आप देख रहे हैं।
बिहार में सीमांचल एक्सप्रेस पटरी से उतरी, आठ लोगों की मौत, कई घायल, सुबह चार बजे हुआ हादसा। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए खुशखबरी, मिलेगा तीन फ़ीसदी महँगाई भत्ता। बीजेपी नेता बाबूलाल गौर ने शिवराज के कैंपेन पर उठाए सवाल, माफ़ करो महाराज को बताया गलत। टीएस सिंहदेव के जन घोषणा पत्र की चर्चा, लोकसभा चुनाव में कांग्रेस करेगी ऐसा ही प्रयोग। और डांसर सपना चौधरी का बयान, गाली खाने के लिए होते हैं नेता और अभिनेता। नमस्कार, मैं हूँ शेफाली, आप देख रहे हैं दखल न्यूज। अब खबरें विस्तार से। बड़ी खबर, बिहार के हाजीपुर में रविवार सुबह बड़ा रेल हादसा हुआ। सीमांचल एक्सप्रेस के 11 डिब्बे पटरी से उतर गए। अब तक आठ लोगों की मौत हुई और उनतीस यात्री घायल हैं। बचाव टीम मौके पर पहुँच चुकी है। रेलवे ने मृतकों के परिवार को पांच लाख रुपए की आर्थिक सहायता का ऐलान किया है। गंभीर घायलों को एक लाख और मामूली रूप से घायल यात्रियों को पचास हजार की मदद की जाएगी। सभी यात्रियों को मुफ्त इलाज होगा। एनडीआरएफ की टीम के मुताबिक राहत और बचाव कार्य पूरा हो चुका है। सभी दुर्घटनाग्रस्त डिब्बों से घायलों को निकाला जा चुका है। बिहार के सहदेई बुजुर्ग में जोगबनी आनंद विहार टर्मिनल सीमांचल एक्सप्रेस के 11 कोच पटरी से उतर गए हैं। इनमें से तीन कोच पूरी तरह पलट गए हैं। इस हादसे में अब तक आठ यात्रियों की मौत की पुष्टि हुई है, जबकि 29 लोगों के घायल होने की खबर है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने हादसे पर दुख जाहिर किया है। वहीं हादसे की वजह पटरी टूटी होना बताया जा रहा है। रेलवे ने हादसे के बाद मुआवजे का ऐलान किया। मृतकों के परिजनों को पाँच लाख और गंभीर रूप से घायलों को एक लाख मुआवजे का रेलवे ने ऐलान किया है। जानकारी सामने आ रही है उसके मुताबिक रेलवे की पटरी टूटी मिली है, लेकिन अभी तक हादसे की वजह पूरी तरह साफ नहीं हो पाई है। हादसे में घायल कई लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है। इस हादसे के वक्त अंधेरा था, जिसके चलते हादसे के काफी देर बाद राहत और बचाव कार्य शुरू हो पाया है। वहीं रेल मंत्री पीयूष गोयल ने भी ट्वीट कर इस हादसे की जानकारी दी। उन्होंने ट्वीट किया कि बिहार के सहदेई बुजुर्ग में जोगबनी आनंद विहार टर्मिनल सीमांचल एक्सप्रेस के नौ कोच पटरी से उतर गए हैं।
घटनास्थल पर राहत और बचाव कार्य जारी है। उन्होंने ट्रेन हादसे के बाद भारतीय रेलवे द्वारा जारी हेल्पलाइन नंबरों को भी ट्वीट किया है। केंद्रीय कर्मचारियों को इस बार तीन फ़ीसदी महँगाई भत्ता मिलना तय हो गया है। दिसंबर 2018 का सूचकांक स्पष्ट होते ही मिलने वाले महँगाई भत्ते की दर अब साफ़ हो गई है। पिछले कई वर्षों से महँगाई भत्ता दो फ़ीसदी ही मिल रहा था। औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर महँगाई भत्ते का सटीक आकलन करने वाले सिटीजन ब्रदरहुड के पूर्व अध्यक्ष हरिशंकर तिवारी ने बताया कि दिसंबर 2018 का सूचकांक स्पष्ट हो गया है। दरअसल जुलाई 2018 से महँगाई भत्ता 9 फ़ीसदी ही मिल रहा था, इसीलिए शुद्ध महँगाई भत्ता 12 फ़ीसदी में से 9 फ़ीसदी घट गया। ऐसे में तीन फ़ीसदी ही कर्मचारियों को ये देय होगा। तिवारी ने बताया कि सातवें वेतन आयोग के अनुसार पुनरीक्षित वेतन व पेंशन पर अब तीन फ़ीसदी महँगाई भत्ते की गणना होगी। नियमानुसार मार्च 2019 के वेतन के साथ इसका भुगतान होना चाहिए। इससे केंद्र सरकार के करीब एक करोड़ कर्मचारी व पेंशनर लाभान्वित होंगे। पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी के वरिष्ठ नेता बाबूलाल गौर ने अपनी ही पार्टी के कैंपेन के तरीका पर सवाल उठाया है। गौर अपनी बातों से हमेशा ही पार्टी की मुसीबतें बढ़ाते रहते हैं। हालाँकि बीजेपी के संगठन मंत्री ने कुछ रोज पहले ही उन्हें कम बोलने की नसीहत दी थी। बीजेपी नेता पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल गौर ने शिवराज सिंह चौहान के बस करो महाराज कैंपेन पर सवाल खड़ा कर बीजेपी के लिए नई मुसीबत खड़ी कर दी है। उन्होंने विधानसभा चुनाव में पार्टी के नारे माफ़ करो महाराज को गलत बताया है। गौर लोकसभा चुनाव के लिए गोविंदपुरा विधानसभा की बैठक को संबोधित कर रहे थे।
हिंदुस्तान का वोटर बहुत समझदार। आपको केवल लक्ष्य की तरफ ध्यान देना है। किसी की बुराई करने से आप आगे नहीं बढ़ेंगे। एक ना, एक पिछले चुनाव में एक, एक टीवी पर विज्ञापन था, जिसको आपने भी देखा होगा। जाओ महाराज, हमारे नेता तो हैं, वो महाराज ही नहीं कहना था, हमने दूसरे का नाम क्यों लेना।
गौर ने साफ़ कहा, हमें महाराज का नाम नहीं लेना चाहिए था, हमें अपने ही नेताओं का नाम लेना था। गौर लगातार ऐसी बयानबाजी कर रहे हैं जो कहीं ना कहीं बीजेपी को नुकसान पहुँचा रही है। हालाँकि बीजेपी के शीर्ष नेता गौर को कई बार नपातुला बोलने की समझाइश दे चुके हैं, लेकिन गौर हैं कि मानते ही नहीं।
आप देख रहे हैं।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव घोषणा पत्र समिति के अध्यक्ष और कैबिनेट मंत्री टीएस सिंहदेव ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस घोषणा पत्र के सदस्य के राजू के बुलवाने पर ऑल इंडिया प्रोफेशनल कांग्रेस के उपाध्यक्ष नीलाभ दुबे से छत्तीसगढ़ के जन घोषणा पत्र पर बिंदुवार चर्चा की। करीब दो घंटे तक चली इस मीटिंग में आने वाले लोकसभा चुनाव में छत्तीसगढ़ के जन घोषणा पत्र की तर्ज पर ही अन्य राज्यों में जन घोषणा पत्र बनाने पर चर्चा की गई। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के घोषणा पत्र समिति के सदस्य के राजू के के बुलावे पर छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव घोषणा पत्र समिति के अध्यक्ष टीएस सिंहदेव ने ऑल इंडिया प्रोफेशनल कांग्रेस के उपाध्यक्ष नीलाभ दुबे से जन घोषणा पत्र के अनुभव पर चर्चा की। करीब दो घंटे तक चली इस मीटिंग में तय हुआ कि लोकसभा चुनाव में भी राष्ट्रीय कांग्रेस के घोषणा पत्र समिति इसी तरह पूरे देश में घोषणा पत्र बनाएगी और जिस तरह छत्तीसगढ़ में जन घोषणा पत्र से ऐतिहासिक जीत हासिल हुई, ठीक उसी तरह आने वाले लोकसभा चुनाव में भी कांग्रेस पार्टी पूरे देश में सफलता हासिल कर सकेगी। इस दौरान टीएस सिंहदेव की टीम के सदस्य आदित्येश्वर शरण सिंहदेव, छत्तीसगढ़ प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सचिव पंकज सिंह भी मीटिंग में मौजूद रहे। डांसिंग सेंसेशन सपना चौधरी ने कहा कि नेता और अभिनेता गाली खाने के लिए होते हैं, बहुत काम करने के बाद भी लोग उनकी आलोचना ही करते हैं। भोपाल डांस इवेंट में भाग लेने आई डांसर सपना चौधरी ने कहा कि मेरा राजनीति में आने का कोई इरादा नहीं है। उन्होंने कहा, एक एमएलए जैसे तैसे सड़क बनवाता है, काम करता है और लोग कहते हैं इनसे कुछ किया ही नहीं जाता। उन्होंने साफ कहा, नेता और अभिनेता गालियां खाने के लिए होते हैं।
मैं एक ही बात कहूँगी कि हर इंसान अपनी अपनी जगह बिल्कुल ठीक होता है तो हम किसी भी इंसान के काम पे उंगली नहीं उठा सकते। मेरे ख्याल से पॉलिटिक्स में जितने भी नेता होते हैं, नेता और अभिनेता सिर्फ़ गाली खाने के लिए बने हैं। आप कुछ भी कर लीजिए, उनको लास्ट में गाली खानी। नेता इतना काम करता है, इतना काम करता है, पता एक एमएलए लड़ झगड़ कर सड़कें बनवाता है, पता नहीं क्या क्या काम करवाता है, आखिरी में पब्लिक उसको क्या सिला देती है। पाँच साल बीत गए, कुछ काम नहीं किया, लेकिन उनको ये नहीं पता कि किस तरीके से उसने बेचारे ने एक सड़क भी किस तरीके से बनवाई है। तो मैं पॉलिटिक्स कभी ज्वाइन नहीं करने वाली, मैं मेरे काम में बहुत ज्यादा खुश हूँ।
शनिवार को भोपाल में सपना चौधरी के डांस का प्रोग्राम हुआ, जहां उन्होंने पहली बार देशभक्ति के गीत पर प्रस्तुति दी। उन्होंने कहा, मैं अब तक केवल आइटम नंबर पर ही डांस करती आ रही हूं, लेकिन भोपाल में मुझे देशभक्ति गीत पर परफॉर्मेंस करने का मौका मिला। एयर इंडिया की भोपाल से मुंबई जा रही उड़ान में एक यात्री को बड़ा सांभर के साथ काकरोच परोसने का मामला सामने आया है। यात्री ने एयर इंडिया के मुंबई कार्यालय में इसकी शिकायत दर्ज कराई है। यात्री रोहित राज चौहान शनिवार को सुबह उड़ान संख्या ए आई छह सौ चौंतीस से मुंबई रवाना हुए थे। भोपाल से टेक ऑफ होने के कुछ समय बाद ही केबिन क्रू स्टाफ ने यात्रियों को स्वल्पाहार परोसा। चौहान के अनुसार उन्हें मिले सांभर में कॉकरोच निकला। इसकी शिकायत केबिन क्रू स्टाफ से की, लेकिन किसी ने ध्यान नहीं दिया।
आज फ्लाइट में हम लोग को खाने में कॉकरोच निकला था, जिसका हमने आपको उस पर भी शेयर किया हुआ है फ़ोटो के थ्रू में, क्योंकि हम वीडियो नहीं ले पाए उस चीज़ का आ, बाकी फ़ोटो हमने पूरा लिया है। कॉकरोच जैसे ही हमने उसको खोला तो उसका सांभर के साथ में पूरा कॉकरोच था और वही खाने को फ़्लाइट क्रू ने कुछ भी स्टॉप नहीं किया और उसको सब लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। हमने तो अपना वापस कर दिया, बट उनने आगे भी उनको सब लोगों को खिलाया। ये Air India A I six three four है, आज भोपाल से उड़ के मुंबई आई मॉर्निंग में।
बाद में रोहित राज चौहान ने मुंबई पहुंचकर इसकी शिकायत दर्ज कराई। इस संबंध में एयर इंडिया के स्टेशन मैनेजर प्रफुल्ल फाल्गुन से बात करने का प्रयास किया गया, लेकिन उन्होंने मोबाइल रिसीव नहीं किया। एयरपोर्ट अथॉरिटी के स्थानीय कार्यालय के मुताबिक उन्हें इस मामले की जानकारी नहीं है। यात्री के अनुसार बाकी यात्रियों को भी कॉकरोच वाला सांभर परोसा जा रहा था।
आप देख रहे हैं।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। भोपाल नगर निगम के नेता प्रतिपक्ष मोहम्मद सगीर पर एक महिला ने रेप का आरोप लगाते हुए MP नगर थाने में लिखित शिकायत दर्ज कराई है। महिला का आरोप है कि नेता प्रतिपक्ष सगीर मकान बनाने का झांसा देकर पिछले दो सालों से उसके साथ बलात्कार करते आ रहे हैं। भोपाल की ऐशबाग निवासी महिला ने नगर निगम के नेता प्रतिपक्ष मोहम्मद सगीर पर रेप का आरोप लगाते हुए कहा कि मोहम्मद सगीर ने 2016 से अब तक अर्जुन नगर में मकान बनवाने के नाम पर उससे करीब दो बार कथित तौर पर बलात्कार किया और जब महिला ने मना किया तो उसकी झुग्गी गिरा दी गई, जिसके बाद महिला ने MP नगर थाने में लिखित आवेदन देकर कार्रवाई की मांग की।
व्यू टू। महिला की शिकायत पर पुलिस जाँच करने की बात कर रही है, लेकिन मामला कांग्रेस नेता से जुड़ा है, इसीलिए पुलिस मामले को ठंडे बस्ते में डालना चाहती है। पुलिस सूत्रों का कहना है, कांग्रेस नेताओं का दबाव है कि सगीर के खिलाफ मामला दर्ज ना हो। सगीर भी इस मामले पर सफाई देते नजर आए। सगीर खुद ही MP नगर थाना पहुँच गए। इसके बाद इस मामले ने पलटी खाई और आरोप लगाने वाली महिला ने आरोप वापस ले लिए।
सोलह में गए थे पहली वक्त उनके पास।
हैं।
जी उसके बाद उन्होंने फिर अभी पंद्रह दिन पहले बुलाया था।
हैं।
वो कल उन्होंने बुलाया था, कल हमने मना कर दिया तो किला तोड़ दिया और जान से मारने की धमकी दी और किला के उन्होंने बुला के मुझसे गलत गलत काम करा था पंद्रह दिन पहले ही बुला
पंद्रह दिन पहले क्या करा उन्होंने?
2016 से लेकर अब तक कितनी बार मिल चुके हैं?
दो बार करा उन्होंने, दो बार मिल दो ही वक्त मिली मैं तो।
मिल कितनी बार चुके हैं आप लोग?
उन्होंने खुद बुलाया था, आ जाओ तो मैं तुम्हारे तुम्हारा बनवा दूँगा।
मैं एक राजनीतिक व्यक्ति हूँ और आज मेरी उम्र इकसठ साल हो गई है और मैं ये राजनीतिक दृष्टिकोण से ही आरोप लगाया गया है, मैं इसकी निंदा करता हूँ। ये पूरा व्हाट्सएप और उसके ऊपर मोबाइलों पे तो चल रहा है, वही मुझे भी लोगों ने आके दिखाया कि ये व्हाट्सएप पे तुम्हारा ये ये सब चीज़ चीज़ चल रही है। कई प्रीस प्रिंट मीडिया वाले, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया वालों के भी फ़ोन आए, उन्होंने बताया। जब मैंने उसको निकलवाया, जब देखा तो मैं भी खुद अपना पक्ष रखने के लिए यहाँ थाने आए।
भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह के बाद पश्चिम बंगाल के दौरे पर पहुँचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ममता बनर्जी पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि रैली का दृश्य देखकर उन्होंने समझ में आ गया है कि दीदी क्यों हिंसा पर उतर आई हैं। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि भाजपा के प्रति बंगाल की जनता के प्यार से डरकर लोकतंत्र के बचाव का नाटक करने वाले लोग निर्दोष लोगों की हत्या करने पर तुल गए हैं। पीएम मोदी ठाकुर नगर में अपने भाषण के दौरान ममता बनर्जी पर जमकर बरसे। पीएम मोदी ने कहा कि यह देश का दुर्भाग्य रहा है कि आज़ादी के बाद भी अनेक दशकों तक गाँवों की स्थिति पर उतना ध्यान नहीं दिया गया जितना दिया जाना चाहिए था, जिसके चलते पश्चिम बंगाल की स्थिति और भी ज्यादा खराब हो गई।
साथियों, रियल एस्टेट सेक्टर में काले धन को रोकने के लिए, कुछ बिल्डरों की मनमानी रोकने के लिए केंद्र सरकार ने रेरा कानून बनाया, लेकिन पश्चिम बंगाल सरकार इस कानून को अपने राज्य में लागू करने से घबरा रही है। अगर ये कानून लागू हो जाएगा तो अब जो नए फ्लैट, नए घर बिल्डर बना रहा है, वो उन्हें तय समय पर बनाकर देने पड़ेंगे। कोई भी काम कच्चे पक्के में नहीं होगा। इस कच्चे पक्के के खेल में जो लॉबी जुटी हुई है, उसकी ममता दीदी की सरकार में क्या अहमियत है, वो आप भी भली भांति जानते हैं। ये चिटफंड हो, शारदा हो, पेंटिंग हो, सारे तार एक ही दरवाजे पर जा रहे हैं।
इस दौरान मोदी के भाषण सुनने के लिए पहुँची भीड़ ने मैदान में जगह कम पड़ने के चलते एक दूसरे को धक्का मुक्की करना शुरू कर दिया। पीएम मोदी उन्हें बार बार धक्का मुक्की नहीं करने के लिए कहते रहे, पर रैली में भीड़ ज्यादा होने के चलते भगदड़ जैसी स्थिति पैदा हो गई, जिसके बाद पीएम मोदी ने मात्र चौदह मिनट में अपना भाषण समाप्त कर दिया। छतरपुर में अज्ञात बाइक सवारों ने नेशनल हाईवे ऑफिस में पथराव किया। घटना की तस्वीरें नेशनल हाईवे अथॉरिटी के ऑफिस में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई, जिसके बाद विभाग ने मामले की शिकायत पुलिस में दर्ज कराई है। मामला मध्य प्रदेश के छतरपुर स्थित नेशनल हाईवे अथॉरिटी के दफ्तर का है, जहां करीब पाँच अज्ञात बाइक सवारों ने नेशनल हाईवे के ऑफिस पर पथराव कर दिया। पथराव में जहां ऑफिस में लगे कांच तोड़ दिए गए, वहीं सुरक्षा गार्ड को भी चोटें आई हैं। घटना की तस्वीरें ऑफिस में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गईं, जिसके बाद विभाग ने पुलिस से मामले की शिकायत करते हुए कार्यवाही की मांग की है। घटना की वजह नेशनल हाईवे पर आने वाली जमीनों का उचित मुआवजा न मिलना बताया जा रहा है।
आज सुबह दस बजे छब्बीस मिनट में कुछ बदमाशों ने पाँच लोग दो मोटरसाइकिल पे आए थे और आके बाहर से बाहर ही वो ऑफिस में वो पत्थर से मारा ऑफिस को और इससे हमारा वो गार्ड को उनका सिर पर मार लगा और ऑफिस जो ग्लास डोर है वो डैमेज हुआ। नहीं, ये लोग ये बदमाश लोग है, किसान लोग नहीं है। किसान लोग हमारे पास ऑफिस को आएगा अंदर, हमारे से बात करेगा, उनको जो भी समस्या है हमारे से चर्चा करेगा।
थाना कोतवाली में एक लिखित शिकायत प्राप्त हुई है जो नेशनल हाईवे अथॉरिटी द्वारा दी गई है। उसमें जाँच कराई जा रही है, जो भी तथ्य आएँगे उसके अनुरूप कार्रवाई की जाएगी।
गौरतलब है कि कुछ दिनों पहले भी नेशनल हाईवे विभाग में पदस्थ एक अधिकारी के घर पर भी बदमाशों ने हमला कर डंडों और लाठियों से गाड़ियों में तोड़फोड़ की थी। वहीं पुलिस के अधिकारियों का कहना है कि नेशनल हाईवे विभाग द्वारा शिकायती आवेदन प्राप्त हुआ है और मामले की जाँच के बाद कार्रवाई की जाएगी। कंगना रनौत की film Manikarnika the queen of Jhansi अब तक कुल 60 करोड़ की कमाई कर चुकी है। इसी खुशी में कंगना ने अपने घर पर फिल्म की सक्सेस पार्टी रखी। इस पार्टी में कंगना की बहन रंगोली चंदेल और उनके करीबी दोस्त भी शामिल हुए। रंगोली ने पार्टी का एक वीडियो भी शेयर किया। सेलिब्रेशन का ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वीडियो के कैप्शन में कंगना ने लिखा, शानदार रिस्पॉन्स का जश्न। इस वीडियो में कंगना ने ब्लू कलर की साड़ी को लाइट ग्रीन ब्लाउज के साथ टीम अप किया था। साथ ही उन्होंने मैचिंग झुमके भी कैरी किए थे। ये झुमके उनके एथनिक लुक को कॉम्प्लीमेंट कर रहे थे। इस लुक में कंगना बेहद शानदार लग रही थी। माथे पर लगी बिंदी उनके लुक में चार चाँद लगा रही है। बता दें कि कंगना हमेशा ही अपने फैशन सेंस को लेकर चर्चा में रहती हैं। फिल्म को लेकर विवाद बना हुआ है।
मणिकर्णिका के को डायरेक्टर क्रिश ने कंगना पर कई आरोप लगाए हैं। उनका कहना है कि कंगना फ़िल्म में सब कुछ खुद करना चाहती थी। उन्होंने को स्टार के सीन हटवा दिए। वो फ़िल्म में छाए रहना चाहती थी। वहीं कंगना भी चुप नहीं रही। उन्होंने भी क्रिश पर पलटवार करते हुए कहा, क्रिश के आरोप गलत हैं। इस तरह से इंटरव्यू देने से उन्हें मदद नहीं मिलेगी। अगर वो सही हैं तो खुद को साबित करें। फ़िल्म रिलीज़ हो चुकी है। मैंने अपने दम पर सब पाया है। रोने धोने से कुछ नहीं होगा। साथ ही उन्होंने कहा, मुझसे सबक सीखने के लिए वो सोनू सूद, मिष्टी चक्रवर्ती और अपूर्व असरानी के साथ मिलकर एक फ़िल्म बनाएँ। इस बुलेटिन में फ़िलहाल इतना ही। आप देखते रहिए दखल न्यूज़, दखल आपके हक में।
आप देख रहे हैं।